हेलो वरीबन नमस्कार मैं हूँ भी नहीं और आप देख रहे हैं परपटी परवाइडर अभी हम आपको प्लॉट दिखाने के लिए हैं जो कि बेला में हैं बेला ये लोकेशन जो पड़ता है आपका दानापूर स्टेशन से बीटा वाले रोड में आपका जश्ट है सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लाश्ट बने रहे हैं ताकि आपको प्लॉट की पूरी जनकारी मिल सके और अभी हम आपको पूरा दिखाने जा रहे हैं कैनेक्टिवीटी से लेके आपका कितना रास्ता दिया रही है एक टूजेट बर कभी हम आपको दिखाने जा रहे हैं तो हमारे साथ है सुभाम जी यह बताइए कि यह इक्जेक्ट लोकेशन कौन सा पढ़ता है यह सर बेला गाउं पर रहा है ठीक है बेला गाउं के पार से आगे बढ़िएगा कनहुली से दो किलोमेटर पीछे पर पास जो है आपका असिरवात का अपार्टमेंट अभी हम आपको दिखाएंगे बगल से आहर आई है और बेला साइट से जो है पकी रोड है रोड से ही कनेक्टेड यह प्लॉट है जो अभी हम पहले आपको रास्ता बगरा सारा दिखाने जा रहे हैं तो चलिए पहले र पुरी जनकारी पलॉट दिखाएंगे आपको यह देखें यह आपका मेर्ट हो गया मेर्ट जो है किनेक्टी रोड है जो कि आपका में दानापूर से बीट्टा वाले मेरोड है मेरोड बेला से बिकूली आती है आपका यहां से मैक्सिमां 500 मीटर का दिस्टेंस पर आपका म यहां से आपको प्लॉट तक लेते चल रहे हैं यह देखें यह कनेक्टेड रोड है और यही रोड है यहां से आगे जाने क्यैंसे एक आहर निकला है जो कि डाilक्ट आपका रोड से मिला रहती है और अब यह वीडियो में आपको दिखाएंगे कि जो दुपलेक्स है बास्ट बिहार का अब आपको जो है में रोट से यहां से आप कनेक्ट कर दिया जाएगा जो कि डारेक्ट सामने पड़ती है और आपका जो है सिर्भात का जो बना हुआ अपार्टमेंट है सारा चीजे डिवलप्मेंट रोड अभी आपको सामने में दीखेगा अब यहां लोग का में इंट्रेंट से जो कि अम लोग 30 फीट का दे रहे हैं देखें यह 30 फीट का रोड है 30 फीट का रोड इंट्रेंस रोड है अब इंट्रेंस प्राइम लोकेशन है जच पर आपका पूर्शुली रेस्ट करते हैं अफाल में बंखान हो एक रहा है जो प्लेट वर्डीप बना हुआ है लोग यहां पर रहा रहे हैं यह सारा चीजिए डिवलेप्मेंट यहां पर हुआ पड़ा है यहां है तो आज के डेट मैंभी बना के रह सकते हैं जैसे कर यहां से अब देख सकते हैंर हो जाता है तक यह वाला फिलर में यह सिर्थार पर नीकल प्रांच पर यह इवा है प्रांच तक हुआ पजये और करें कि अच्छ कि अच्छ कि अच्छ कि अच्छ कि अच्छ कि पूरा प्लोट में बॉन्डी किया हुआ है यह प्लोट है इसी में आपका बचा हुआ प्लोट है जो में बैपास है आपका वो दिख रहा है आपका जो में डोड है तामने में अपार्टमेंट्स बना हुआ है यह आपको इस लोकेशन में नहीं यानि पेर के पीछे रहीं है बास्तु भीयार का आपका डूपलेक्स है यहां से मैक्सिमम 500 मेटर का डिस्टेंस होगा सुवटी पानसो मेटर के डिस्टेंस पे आपका बस्तु भीयार का डूपलेक्स है जो कि लोग रह रहे हैं और लेटी यहां पे लोग रह रहे हैं तो इलेक्रिसिटी फैटली सी बाटर सप्लाई सारा चीज़े इसमें दिया हुआ है राष्टा के साथ आपका दिया हुआ है और सिवाला चौक से मात्र चार किलोमीटर का डिस्टेंस पर यह प्लॉट है जो आप देख रहे हैं एरिया में और अगर हम तो यह सिवाला चौक से मातर चार किलोमीटर का डिस्टेंस पर है और अगर हम बात करते हैं दानापुरा स्टेशन तो यहां से वनली आठ किलोमीटर का डिस्टेंस पर यह प्लॉट है इसको आप आज इन्वेश्टमेंट कर सकते हैं या रेसिडेंशियल मकान बनाना है वह यहां पर जमीन पर्चेश कर सकते हैं तो बिलकुल ही प्राइम लोकेशन पर साफ सुथ्वा नेटन क्लीन जमीन है इस जमीन में आईए पहले आप पोजीशन ले लिजिए बोल्री कर लिजिए उसका पेमेंट कीजिए और रजिस्टी कराईए तो बिलकुल संदाता आप जमीन को इसको पर्चेश कीजिए और चैनल को लेक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए थेंक्यू